कमक्ये वर्दी देवी वील परतवासिनी तम देवी जगतमाता योनी मुद्रे नमस्तुते कमक्ये काम संपन्ने कामेश्वरी हर्पिये काम नाम देही में नित्यम कामेश्वरी नमस्तुते खाम दे काम रुपस ते सुबगे सुर्सेवी ते करोमी दर्शन देवियम सर कामार सिद्ध ये ओम महेशानी महामाई चामुंडे मुंडमाली नी आयू आरोग्य एश्वर देही में देवी परमेश्वरी ओम जैन्ती मंगला काली भदर काली कपाली नी दुर्गा छमा शिवा धातरी स्वाहा सरा नमस्तु दे ओम सर्मंगल मंगल ये शिवे सर्वासादी के शरन्ये त्रम्ब के गोरी नारायनी नमस्तु दे दुर्गति नाशिनी दुर्गा जै जै कालवि नाशिनी काली जै जै उमा रमा ब्रह्मानी जै जै सीता राधा रुकमनी जै जै महालक्षमी नमस्तुभ्यम नमस्तुभ्यम सुरेश्वरी हरी प्रिये नमस्तुभ्यम नमस्तुभ्यम दयानिधी देव राधा टरस्ट की तरफ से सत्यवानी की प्रस्तुती आज रहस मैं ज्यान लेकर क्या आये हैं मेरे पास अधिकांश्त हमें देखता हूँ महिलाओं के उपर तंत्रविज्या जादा होती है विभिन विभिन प्रकार की तंत्रविज्या हो रही है उधारन के लिए पर लेके देखें कहीं पर पती छोड़ करके चला गया है पती ने छोड़ दिया है कहीं पर वशी करन हो गया है तो किसी ने खिलाई पिलाई कर दी है तो किसी के साथ में कोई प्रेत आकर के सो रहा है तो किसी के शरीर के अंदर से खून निकल रहा है शरीर में विभिन प्रकार के दाग हो रहे है तो किसी को शिरी के अंदर स्विच चूप रही है तो किसी के अंदर शरीर के अंदर अलग अलग जगे दर्द होता है किसी की कोख बांदी है तो बच्चे पेदा नहीं हो रहे है और किसी के यह इतनी जादा दरिद्धता आ गई है कि वह हर समय रोती ही रेती है और तंत्र विद्या की वज़े से उनका मानसिक विच्छिप्तता आ गई है और तंत्र विद्या की वज़े से कुछ इतने जादा बिमार पड़ गए है कि पूरा फेशा बिमारी में दुखी में खर्च कर दिया है और आज कंगाली की स्थती में आ गए है ये सब इस्त्रियों के बारे में ही बात कर रहा हूँ अपनी माता बेहनों के बारे में ऐसा क्यों कि सबसे ज़्यादा पीरित जो है माता बेहने ही रहती है तंदर से पीरित मनुश्य कम रहता है पुरुष कम रहता है इस्त्रियां जादा रेती है तो इस्त्रियों पर तंत्रविद्या क्यों जादा लग जाती है उसका एक मात्र कारण है एक मात्र जो सफसे जादा कारण है वह है उनकी हर मा होने वाली अशुदता यदि कोई इस्त्री उस अशुटता के समय पे घर से बाहर नहीं निकले तो उसके पर तंत्र विद्या का असर नहीं हो सकता है और एक और और कारण है जो देखने में आया है कि आजकल की जितनी भी महिलाएं हैं वह सब महिला ब्यूटी पालर जाकर के अपने बालों को कटवाती है और ब्यूटी पालर वाले उन बालों को इखटा करके फेग देते हैं जहां पर कच्रा घर होता है रोडी होती हैं वहाँ पर फेग देते हैं किसी पॉली थिन में बंद करके और वहाँ से कुछ अगोरी लोग ओघण लोग या गलत काम करने वाले लोग उन बालों को हवन सामगरी में मिला करके हवन करते हैं जिससे जिन जिन महिलाओं के बाल हैं उन सब महिलाओं के उपर तंतरविद्य हो जाती हैं मानो यानो बानो यह पूनता सत्य बोल रहा हूँ मैं क्योंकि आज मुझे एक ऐसे व्यक्ति से मुलाकात हुए जिसने ये बात बताई उसने कहा मैंने ये प्रेक्टिकल प्रयोक किया है तो मैंने का बाल कहां से प्राप्त करते हैं तो बोलते हैं बहुत से ब्यूटी पालर हैं जहां पर केवल महिलाओं के ही ब्यूटी पालर हैं उन ब्यूटी पालर से बाल प्राप्त करता है और हवन सामगरी में मिला करके हवन करता है शट कर्म होता है उचाटन होता है वशी करन होता है मारन परियोक भी होता है तो मेरा सबी माता बैहनों से निवेधन है कि वह ब्यूटी बालन में जाकर के बाल नहीं कट आए अन्यता भीमार तो अवश्य पढ़ोगे ही पढ़ोगे और आपके उपर स्वतह तंत्र हो जाएगा फिर आप कहोगे आपके किसी घरवालों ने करा दिया आपके किसी रिष्टेदान ने करवा दिया आपके पडोसी ने करवा दिया या फिर आपको कहोगे हमारे दुस्मन ने उनने करवा दिया पर अज़ो आज़ का मेरा अनुभाव जो बोल रहा है ये बोल रहा है कि ये स्वत्त हतंतर होता है क्योंकि ये बात मैं भी जानता हूँ कि महिला के बालों को यदि हवन सामगरी में मिला करके वीशेश मंत्रों से यदि आहुती दी जाए तो जिन जिन महिलाओं के बाल उसके अंदर प्रयोक किये गए हैं उन सब महिलाओं के उपर खोशन कुछ तंत विद्या का असर अवश्य होगा उस मंत्र का प्रभाव अवश्य पड़ेगा इसलिए मैं सभी माता बेहनों से निवेदन करता हूँ एक ज्यान देने के नाते मेरा धर्म है आपको ज्यान देना मानना या नहीं मानना आपके उपर निर्भर करता है तो मैं अपनी देवरादा ट्रस्ट सत्यवानी की तरफ से आपसे सबसे प्राथना करता हूँ कि आप ब्यूटी फालर में जाकर के बाल नहीं कटा है क्योंकि आपके बालों के उपर तंत्रविद्या हो रही है यह निश्चित है क्योंकि बाल एक ऐसी चीज होती है जिससे पागलपन भी किया जा सकता है किसी की कोक भी बांदी जा सकती है किसी का वशी करन भी किया जा सकता है किसी का उच्चा टन भी किया जा सकता है और तरह तरह की बीमारिया भी दी जा सकती है मैं जो कह रहा हूँ इसके अर्थ को गहराई से समझने का प्रयास करियेगा और एक और बात में पुनह मता बेहनों से निवेदन करता हूँ कि वह किसी एक बिल्डिंग में रहती हो किसी गेस्ट हाउस में रहती हो जिसमें सिर्म महिलाओं को ही अला हुए ऐसे गेस्ट हाउस में रहती हो तो अपने डश्ट बिन के अंदर मासिक धर्म का कपड़ा न डाले पीरियट का कपड़ा न डाले रजस्वला से युक्त रज का कपड़ा न फेके क्योंकि कहीं बार एसा देखा गया है कि कुछ प्रयोग करने वाले एसे रज के कपड़े को इखटा करते है और इखटा करने के बाद में कुछ विशेश काम से सम्मन्धित कुछ मंत्र होते है उन मंत्रों से उस रजस्वला के कपड़े के टुकड़े करके हवन करते है जिससे उन महिलाओं की कोख बंद सकती है तरह तरह की बीमारिया मिल सकती है जेसा मंत्र बोल करके हवन किया गया वेसी ही चीज उनके शरीर तक पहुँशती है इसलिए मैं कहता हूँ कि इन चीजों को जलाना चाहिए फेका मत करा करो ये भी सत्य बोल रहा हूँ क्योंकि उस रज के अंदर भी रज के कपड़े में भी जो रज होता है उसके उपर तंतर विद्या होती है और उससे अच्निस्ट वाली ही तंतर विद्या होती है अच्छी तंतर विद्या नहीं होती है मैं फिर नहीं कहूँगा कि फिर से आप यहीं कहोगी कि हमारे पडोसी ने कुछ कर दिया हमारे किसी रिष्टेदान ने कर दिया बन्तु गल्ती आप सयम करती हो इसलिए अपनी गल्ती को सुधानने का प्रयास करें तो अपने रज के कपड़े को एसे ही न फेके और अपने बाल को न कटवाएं यह तंत्र विद्या का एक रहस्य मयान है जो मैंने आप तक पहुँचाने का प्रयास किया ताकि आप सुखी रख सकें सुखी रह सकें स्वस्त रह सकें और आप कस्ट में न रहें मानना या नहीं मानना आपके विवेक पर निर्भर करता है जै माता दी जै माका माख्या माका मख्या, अद्धि शक्ति भवानी अलहादीनी शक्ति कष्ट निवारीनी, दुख निवारीनी महिसा सुर मरदनी, चंड़ मुंड़ नाशीनी सीहवाईनी, आप सबका कल्यान करें मुझे उम्मीद है आप इस तथे के उपर अवस्व विचार करोगी क्योंकि आप पड़ी लिखी हो समझदार भी हो और तंत्र के बारे में न जानती हो तो आप जान जाएए कि तंत्र क्या होता है तंत्र की अदिस्ठात्री देवी माका मख्या के चर्णों में प्रणाम जैमात अदी